नमस्कार चैनल दिव्वी के सभी दर्शकों को पापांकुषा एकादशी की हर्दिक शुपकामना है आज एकादशी के दिन जिन भक्तों ने भी वृत धारण किया है वो मेरे साथ चैनल दिव्वी के द्वारा प्रतेक एकादशी इसी समय एकादशी के वृत की कथा और महत्म अवस्य रश्मान करें जैसा की नाम से ही ग्यात है पापांकुषा अर्थात जो हमारे पापों पर अंकुष लगा दे हमारे पापों का समूल नाश कर दे और भगवान के चरणों में प्रीती बढ़ा दे उसी एकादशी को पापांकुषा एकादशी कहते हैं धर्म राज उधिष्टिर ने भगवान स्री कृष्ण से प्रश्ण किया हे गोविंद आप हमें आश्वन शुक्ल पक्ष की एकादशी पापांकुषा एकादशी के वृत की कथा विस्तार से सुनाईए भगवान स्री कृष्ण कहते हैं हे राजन प्राचीन समय में एक बहलिया था जिसका नाम था क्रोधन वो बहुत पापी अत्याचारी और साथ ही दुष्ट भी था अनेक रिशी मुनियों को उसने प्रताडित किया लूट पाट करता था मार्ग में आने जाने वालों के वो विवधान उत्पन करता था चोरियां करता था लोगों की हत्याय करता था जीव जन्तुओं को मार कर खाता था जब उसके पापों का घड़ा भर गया तब उसको लेने के लिए यमराज ने एक दूत को भेजा दूत उसे नरक ले जाने के लिए आया जैसे ही क्रोधन ने दूत को देखा तो मृत्यू के भैसे भैभीत हो गया दूत के पाउं पकड़ कर रोने लगा गिड़गडाने दूत ने उसे एक दिन का समय दिया और कहा मैं अगले दिन फिर आऊंगा ध्यान रहे तुम्हें नरक अवश्य मिलेगा मृत्यू के भैसे क्रोधन भागता हुआ महर्शी अंगिरा की शरण में आया और अपनी मृत्यू को रोकने का उपाए पूछा महर्शी अंगिरा ने उसे कहा हे बहे लिए तुने अपने जीवन में बड़े पाप किये हैं और उन पापों से मुक्ती का केवल एक ही ही उपाय है तुम भगवान विश्णू के वृतों में स्रेष्ट एका दशी अर्थात पापांकुषा एका दशी के वृत को धारण करो महत्म सुनू कथा सुनू और पूरे विधी विधान के साथ इस वृत को तुम करो मुझे निशित ही विश्वास है कि इस वृत के धारण से तुम्हारे सभी पाप नश्ट हो जाएंगे क्रोधन वापस अपने घर आया और रिशी के बताय हुए नियमा अनुसार उसने एकादशी वृत को धारण किया उस वृत के कारण उस वृत के पुन्य के प्रभाव से क्रोधन के समस्त पाप नश्ट हो गए और भगवान के चरडों में उसकी प्रीती बढ़ गई अगले दिन जैसे ही यमदूत उसे नरक ले जाने आया परन्तु भगवान विश्णू के दूत वहाँ पहुँचे और उनसे कहा इसने एकादशी वृत को धारण किया है और इस वृत के प्रभाव से इसे स्वर्ग की प्राप्ती होगी भगवान नारायन के दूत क्रोधन को स्वर्ग ले गए और वहाँ भगवान के चरडों में उसको मोक्ष मिल गया जो भी व्यक्ति एकादशी वृत को धारण करते हैं इसकी कथा को सुनते हैं महत्म को सुनते हैं यग्य तप दान आदी का पुन्य उन्हें मात्र एकादशी के वृत से प्राप्त हो जाता है आप सभी दर्शकों को आज पापांकुशा एकादशी के दिन पर हार्दिक शुप काम नाए ठाकुर जी आप सभी के जीवन में सदैव मंगल करें जैश रिराधे